तो दोस्तों, mcu का नया टीवी शो लोकी अब रिलीज हो गया है और इसका पहला एपिसोड हमारे सामने आ चुका है। avengers endgame की टाइम डकैती में जो गड़बड़ हुई थी उसकी वजह से हमें एक बिल्कुल ही नई कहानी देखने को मिल रही है। इस सीरीज में हमें लोकी के एडवेंचर्स के साथ साथ mcu के मल्टीवर्स के बारे में भी पता चल रहा है। आज हम लोकी के फर्स्ट एपिसोड का ब्रेकडाउन करेंगे और जानेंगे इसकी स्टोरी। तो आइए देखते हैं। तो इस एपिसोड की शुरुआत होती है avengers endgame के time travel से। जब iron man और एंटमैन टेसेरेक्ट क्यूब लेने के लिए दो हज़ार बारह में गए थे, तब वहां हल्क की वजह से लोकी के हाथ टेसेरेक्ट क्यूब लग गया था, जिसका इस्तेमाल करके लोकी वहां से भाग गया था। इसके बाद वो टेलीपोर्ट होकर मंगोलिया देश में पहुंचता है और जैसा कि हम जानते हैं कि पास्ट में किसी भी इन्फिनिटी स्टोन को उसकी ओरिजिनल लोकेशन से हटाने पर एक अल्टरनेट टाइमलाइन बन जाती है, इसीलिए दो हज़ार बारह वाले लोकी के टेसेरेक्ट क्यूब चुराने से एक अल्टरनेट टाइमलाइन बन गई है। इसी वजह से टी वी ए यानी टाइम वेरिएंस अथॉरिटी के लोग मंगोलिया देश में पहुंचकर लोकी को गिरफ्तार कर लेते हैं। टी वी ए एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसे बनाया था टाइम कीपर्स नाम के तीन लोगों ने। लाखों साल पहले जब ब्रह्मांड में समय के बहाव के साथ छेड़छाड़ हुई थी तो उससे बहुत सारी समय रेखा यानी टाइमलाइंस बन गई थी और सभी टाइमलाइंस के लोगों में आपस में जंग शुरू हो गई थी। तब तीन शक्तिशाली लोग सामने आए जिन्हें टाइम कीपर्स कहा जाता है। उन्होंने अपनी शक्ति से सभी टाइमलाइंस को आपस में जोड़कर एक नई टाइमलाइन बनाई जिसे सेक्रेड टाइमलाइन कहा जाता है। और तब से टाइम कीपर्स सबकी किस्मत लिख रहे हैं, मतलब वो इस तरह का भविष्य बना रहे हैं जिससे सेक्रेड टाइमलाइन के अलावा कोई दूसरी टाइमलाइन ना बने। लेकिन इसके बावजूद भी कभी कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती है जिससे एक्स्ट्रा टाइमलाइंस बन जाती है, तो उसे सुधारने के लिए टाइम कीपर्स ने टी वी ए नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई। टी वी ए में बहुत ही काबिल और ताकतवर लोग काम करते हैं जो कि हमेशा इसका ध्यान रखते हैं कि कोई भी उस सेक्रेड टाइमलाइन में गड़बड़ करके कोई दूसरी टाइमलाइन ना बनाए। अगर कोई भी गलती से या जानबूझकर एक अल्टरनेट टाइमलाइन बनाता है तो टी वी ए वाले तुरंत उसे गिरफ्तार कर लेते हैं और वो उस अल्टरनेट टाइमलाइन को रीसेट करके सब कुछ पहले जैसा कर देते हैं। जब लोकी टेसेरेक्ट क्यूब से टेलीपोर्ट होकर मंगोलिया पहुंचा तो टी वी ए एजेंट्स ने उसे गिरफ्तार कर लिया और दो हज़ार बारह की उस अल्टरनेट टाइमलाइन को डिलीट कर दिया। फिर लोकी से वो टेसेरेक्ट क्यूब छीन लिया जाता है और उसके गले में एक मशीन लगा दी जाती है ताकि वो भाग ना सके और अपनी शक्तियों का इस्तेमाल ना कर सके। इसके बाद उसे टी वी ए की अदालत में पेश किया जाता है। लोकी वहां ये पूछता है कि avengers ने time travel किया था तो फिर टी वी ए वालों ने उन्हें क्यों नहीं पकड़ा? तो टी वी ए की जज उसे ये बताती है कि avengers ने जो किया वो असल में टाइम कीपर्स का तय किया हुआ भविष्य था, पर टेक्निकली इसका रीजन ये है कि avengers ने पहले से ही ये डिसाइड कर लिया था कि इन्फिनिटी स्टोन्स का काम हो जाने के बाद वो उन्हें वापस लौटा देंगे और उन्होंने ऐसा किया भी, इसीलिए उससे सेक्रेड टाइमलाइन में कोई बदलाव नहीं आया। पर लोकी ने जो किया उससे एक एक्स्ट्रा टाइमलाइन बन गई और अगर उसे रोका नहीं जाता तो उससे और भी बहुत सारी टाइमलाइंस बन जाती। इसलिए उस अदालत में लोकी को दोषी ठहराया जाता है और उसे सजा सुनाई जाती है। लेकिन तभी टी वी ए का एक ऑफिसर वहां आकर लोकी को बचा लेता है एजेंट मोबियस टी वी ए का एक बड़ा ऑफिसर था। मोबियस कुछ टाइम से एक ऐसे अपराधी के पीछे पड़ा था जो कि समय के साथ बहुत छेड़छाड़ कर रहा था और वो टी वी ए के लोगों को मार रहा था। इसलिए उस अपराधी को पकड़ने के लिए मोबियस लोकी की हेल्प लेने का फैसला करता है। फिर वो लोकी को अपने ऑफिस में लेकर जाता है। वहां पर वो लोकी को उसकी पूरी जिंदगी की एक फिल्म दिखाता है जिसमें उसका अतीत और भविष्य दोनों शामिल थे। मोबियस ये जानना चाह रहा था कि लोकी सबको इतना परेशान क्यों करता है, पर लोकी इसका जवाब नहीं देता। वो टी वी ए वालों को बेवकूफ और कमजोर समझ रहा था और वो वहां से भागने की कोशिश में लगा था। फिर लोकी किसी तरह से वहां से निकल के उस जगह पर पहुंचता है जहां उसका वो टेसरेक्ट क्यूब रखा हुआ था। लोकी वो टेसरेक्ट क्यूब तो ले लेता है, पर जब वो ये देखता है कि वहां और भी इन्फिनिटी स्टोन्स पड़े हुए हैं और वहां उन पत्थरों की शक्ति काम नहीं कर रही है, तब उसे यकीन होता है कि टी वी ए वाले बेहद शक्तिशाली है। फिर लोकी वापस मोबियस के ऑफिस में जाता है और वो उस फिल्म को अच्छी तरह देखता है और तब उसे ये पता चलता है कि उसके बुरे काम की वजह से भविष्य में उसके माँ बाप को भी बहुत तकलीफ होगी और वो खुद भी बहुत बुरी मौत मरेगा। इसीलिए लोकी मोबियस के सामने सरेंडर कर देता है और वो उसे ये बोलता है कि उसे किसी को मारने में मजा नहीं आता, बल्कि वो ये सब इसीलिए करता है क्योंकि वो अंदर से बहुत कमजोर है और वो दूसरों को डराकर ताकतवर दिखना चाहता है। फिर मोबियस लोकी को ये बताता है कि उसे उसकी मदद इसीलिए चाहिए क्योंकि वो जिस अपराधी को पकड़ना चाह रहा है वो असल में एक दूसरी टाइमलाइन का लोकी है और क्योंकि लोहा ही लोहे को काट सकता है, इसीलिए मोबियस ने लोकी को अपने साथ शामिल किया। तो दोस्तों ये थी लोकी के फर्स्ट एपिसोड की एक्सप्लेनेशन वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और इस बेल को दबाइए ताकि आपको हमारी वीडियोस सही टाइम पर मिल सके।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.